Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर और वो है आपका Criminal Justice System. ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप forensic science के स्टूडेंट हैं या फिर अगर आप लॉ से भी रिलेटेड हैं तो आपके लिए ये वाला टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक होता है जहाँ से बेसिकली forensic science की नीड स्टार्ट होती है, क्योंकि Criminal Justice System basically crime से डील करने के लिए बनाया गया है। क्राइम से किस तरह से डील करना होता है, अलग-अलग टाइप के क्राइम्स होते हैं, तो उसके लिए ये आपका Criminal Justice System है। एंड then जो क्राइम्स होते हैं उनको हमें आइडेंटिफाई करने के लिए forensic science की नीड होती है, ठीक है। तो इसी वजह से Criminal Justice System आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। और इस वाले वीडियो में आज हम पूरा Criminal Justice System को डिटेल में समझेंगे। जो आपका Criminal Justice System होता है वो क्या होता है, क्या इसका प्रोसीजर होता है, पूरा इसको डिटेल में आज हम समझने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। एंड उससे पहले इस वीडियो को सभी के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक ये वीडियो पहुंच जाए। एंड अभी हम बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर क्या है, it is the system of practices and institution of government directed at upholding social control, deterring and mitigating crime or sanctioning those who violate laws with criminal penalties and rehabilitation efforts. Those accused of crime have some protections against abuse of investigatory and prosecution powers. So यहाँ पर ये एक तरह का सिस्टम होता है of practices and institution of government का। कुछ आपके इसमें रूल्स फॉलो करे जाते हैं। तो यहाँ पर जितना भी आपके सोसाइटी से रिलेटेड चीज़ें होती हैं या फिर जो आपके क्राइम्स होते हैं उनको मिटिगेट करने के लिए, उसको डिटर करने के लिए, उसको रोकने के लिए, उसको कम करने के लिए जो भी लोग रूल्स को, रूल्स के अगेंस्ट जाते हैं, जो रूल्स को वायोलेट करते हैं, तो उन पर कुछ सैंक्शंस लगाए जाते हैं, कुछ उन पर क्रिमिनल पेनाल्टीज लगाई जाती हैं एंड रिहेबिलिटेशन एफर्ट्स भी करे जाते हैं। रिहेबिलिटेशन का मतलब होता है कि उनको रिहैब सेंटर में रखा जाता है ताकि उसमें उनके अंदर कुछ चेंजेस लाए जा सके जो भी आपके क्राइम क्रिमिनल थे उनके, उनके अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ होती है आपकी Criminal Justice System. क्रिमिनल का मतलब जो भी आपका क्रिमिनल है, जस्टिस, किसी भी इंडिविजुअल को जस्टिस दिलाना, और इस पूरे के सिस्टम को जो हम बोलते हैं तो इसको हम बोल देते हैं Criminal Justice System. ये आपका इसका बेसिक सा मतलब होता है। और अभी इसको हम आगे समझते हैं तो यहाँ पर क्या है, जो आपका Criminal Justice System है इसके बेसिकली थ्री मेन पार्ट्स होते हैं। इसमें सबसे पहला आता है आपका लेजिस्लेटिव, सेकेंड होता है आपका एडजुडिकेशन और थर्ड होता है आपका करेक्शंस।
तो यहाँ पर लेजिस्लेटिव का क्या मतलब होता है, कोई भी क्राइम है, किसी भी तरह का क्राइम है तो उसके अगेंस्ट लॉज को क्रिएट करना, तो ये आपका पहला पिलर हो जाता है सीजीएस सिस्टम का। सेकेंड है आपका एडजुडिकेशन। एडजुडिकेशन का क्या मतलब होता है, जो भी अगर किसी ने क्राइम किया है तो उसको जस्टिफिकेशन दिलाने के लिए, किसी के साथ क्राइम हुआ है तो उसको जस्टिफिकेशन दिलाने के लिए जो आपकी सेकेंड नीड होती है वो होते हैं आपके कोर्ट। तो यहाँ पर Criminal Justice System का जो सेकेंड पिलर हो गया वो हो गया आपका एडजुडिकेशन। थर्ड है करेक्शंस। जिस भी इंडिविजुअल ने क्राइम किया है तो पहले ये कोशिश करी जाती है, अगर वो आपके चाइल्ड्स होते हैं एटीन प्लस नहीं होते हैं तो उनको रिहैब सेंटर वगैरह में रखा जाता है ताकि उनके अंदर कुछ चेंजेस लाए जा सके। या फिर अगर आपके एटीन प्लस हैं कोई भी इंडिविजुअल और उसने कोई क्राइम किया है तो उनको जेल वगैरह में रखा जाता है, तो वहाँ पर भी कुछ आपके रिहैब सेंटर टाइप से ही रहता है ताकि लोगों को वो और अच्छी अच्छी चीज़ें उनके अंदर इनबिल्ट कर पाएँ, ठीक है। तो ये आपकी करेक्शंस के अंदर आता है jail, prison, probation and parole, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ये आपका थर्ड पिलर हो जाता है आपके Criminal Justice System का। अभी ये आपका प्रोबेशन क्या होता है, पैरोल क्या होता है, प्रिजन क्या होता है, जेल क्या होता है, बेसिकली ये दोनों के बारे में तो आपको पता ही होगा, बट प्रोबेशन एंड पैरोल क्या होता है इसके बारे में हो सकता है आपको ना पता हो, तो इसको हम अपने आगे वाले फर्दर वीडियोस में देख लेंगे। अगर आपको ज़्यादा ही इंटरेस्ट है, मतलब जल्दी जानना है तो उसके लिए आप जस्ट गूगल भी कर सकते हैं, तो वहाँ से भी आपको ये पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये तीन चीज़ें हो गई हैं बेसिकली जो आपके Criminal Justice System के तीन मेन पिलर्स होते हैं। पहला है आपका लेजिस्लेटिव, सेकेंड है आपका एडजुडिकेशन एंड थर्ड है आपका करेक्शंस, ठीक है। इसी पर बेस्ड है आपका पूरा का पूरा Criminal Justice System, ठीक है। तो अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्या है, बेसिकली जस्टिस का क्या मतलब होता है। Criminal Justice System है तो यहाँ पर जस्टिस का सीधा सा ये मतलब है the process और result of using laws to fairly जज and punish crime and criminals. मतलब कि जो आपके लॉज बनाए गए हैं लेजिस्लेटिव के अंडर में, उनका यूज़ करते हुए कोई भी आपका जिस भी तरह का केस है, चाहे वो क्रिमिनल केस हो, सिविल केस हो, किसी भी तरह का केस है, तो उसका फेयरली जजमेंट देना और जो आपके क्रिमिनल्स होते हैं या फिर जो आपका क्राइम होता है उसको प्रॉपरली पनिश करना। मतलब ये नहीं होना चाहिए किसी भी गलत इंडिविजुअल को, किसी भी इनोसेंट पर्सन को जेल आपने कर दिया, उसको आपने पनिशमेंट दे दिया, तो ये चीज़ आपकी नहीं होनी चाहिए। यही चीज़ आपकी ध्यान रखी जाती है जस्टिस के अंदर, ठीक है। तो ये हो गई आपकी जस्टिस की डेफिनेशन। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पर नेक्स्ट है आपका in the criminal justice system these agencies operate together both under the rule of law and as a principal means of monitoring the rule of law within society. So इसमें क्या है, जितने भी आपके Criminal Justice System से रिलेटेड एजेंसीज होती हैं, एजेंसी का मतलब क्या हो गया, जैसे कि आपकी पुलिस डिपार्टमेंट हो गया और इस तरह से और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपके Criminal Justice System से डायरेक्टली लिंक होता है। तो ये सारी चीज़ें आपकी रूल ऑफ लॉ के अंडर काम करती हैं। जिस तरह से लॉ कहते हैं उसके अकॉर्डिंग ये सारी की सारी चीज़ें चलती हैं और, और जो उसका प्रिंसिपल मीन होता है इसको मॉनिटर करने का, वो भी आपका लॉ से ही रिलेटेड होता है पूरी की पूरी सोसाइटी के अंदर में, ठीक है। तो बेसिकली जो आपके रूल्स बनाए गए हैं, जो लॉ बनाए गए हैं लेजिस्लेटिव कैटेगरी के अंदर, उसी के बेसिस पर आपका पूरा का पूरा Criminal Justice System सराउंडिंग होता है। कोई क्राइम हुआ है तो वो भी आपके लॉ के अकॉर्डिंग ही उसको पनिशमेंट दी जाएगी, और किस तरह से कोई भी तरह के क्राइम को आपको डील करना है, उसका प्रोसीजर क्या होना चाहिए, वो भी आपके लॉ में बताया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है आपकी Criminal Justice System. And for the purpose of Criminal Justice System it includes in particular the investigation of offences and the treatment of offenders. यहाँ पर बेसिकली जो ऑफेंस होता है उसका इन्वेस्टिगेशन करना एंड जो भी आपके ऑफेंडर्स हैं, जो क्रिमिनल्स हैं, उनका ट्रीटमेंट करना, मतलब उनके, उनके अंदर सुधार लाने की जो कोशिश रहती है वो सारा का सारा आपका Criminal Justice System का ही एक तरह से पार्ट होता है, ठीक है। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं। एंड यहाँ पर क्या है, जो आपका Criminal Justice System होता है इसमें कुछ होते हैं आपके सब्सटैंटिव लॉ और कुछ होते हैं आपके प्रोसीजरल लॉ, उसी से कंसिस्ट होते हैं आपके क्रिमिनल लॉज। तो यहाँ पर जो आपके सब्सटैंटिव लॉ होते हैं उसमें सबसे पहले तो आता है आपका आईपीसी। जो आपका आईपीसी है वो एक तरह से आपका सब्सटैंटिव लॉ है। सब्सटैंटिव लॉ का क्या मतलब है होता है, जो आपके मूल आपके लॉज होते हैं, मतलब कि जो आपके बेसिक लॉज होते हैं जहाँ पर पनिशमेंट से मतलब बताया जाता है कि किस तरह का क्राइम है तो उसमें किस तरह की पनिशमेंट मिलनी चाहिए। तो ये आपका सब्सटैंटिव लॉ होता है आईपीसी। और साथ में जो स्पेशल और लोकल लॉज होते हैं वो भी आपके सब्सटैंटिव लॉ में ही इंक्लूड करे जाते हैं, ठीक है। And enacted by the central, जो आपके स्पेशल या फिर लोकल लॉज होते हैं ये सेंट्रल या फिर स्टेट लेजिस्लेटर्स के अंडर में बनाए जाते हैं और उसको समय समय पर कई बार चेंज भी करा जाता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट होते हैं आपके प्रोसीजरल लॉ। प्रोसीजरल लॉ जो होते हैं इसके अंदर आता है आपका C R P C 1973 and Indian Evidence Act 1872, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जितने भी आपको नाम बता रही हूँ, जैसे कि ये आपका आईपीसी हो गया, सीआरपीसी हो गया, इंडियन एविडेंस एक्ट हो गया, इसके बारे में थोड़ा-थोड़ा हम ऑलरेडी कुछ इनके सेक्शंस को पढ़ चुके हैं, बट आपको अभी तक ये नहीं समझ में आ रहा होगा कि बेसिकली आईपीसी में क्या होता है, सीआरपीसी में क्या होता है। सेक्शंस तो हैं बट इनको हम डिफ्रेंशिएट किस तरह से करें, इनको हम किस तरह से समझें, बेसिकली आईपीसी का क्या मतलब है, सीआरपीसी का क्या मतलब है, इंडियन एविडेंस एक्ट का क्या मतलब है। तो इसके लिए बहुत ही जल्दी मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा बेसिकली इन तीनों में आपका डिफरेंस क्या होता है, बेसिक डिफरेंस क्या होता है। तो उससे आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर होने लगेंगी, ठीक है। तब तक के लिए मैं आपको यहाँ पर इतना बता दूँ, जो आपका आईपीसी है उसमें जितने भी तरह के कोई भी क्राइम होते हैं उनकी पनिशमेंट बताई जाती है कि इस क्राइम की आपको ये पनिशमेंट मिलती है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की, जो आपका सीआरपीसी 1973 है, यहाँ पर किसी भी तरह का अगर कोई क्राइम हुआ है तो उसको आपको पूरा प्रॉपर किस तरह से डील करना है, किस तरह से उस केस को हैंडल करना है, उसके लिए आपको क्या-क्या प्रोसीजर्स फॉलो करने होते हैं, क्या आपका एक तरीका होना चाहिए, किस तरह से आपको लॉ के अंदर रहते हुए पूरा का पूरा केस को सॉल्व करना होता है, तो वो प्रोसीजर के बारे में आपका सीआरपीसी में बताया जाता है। और इंडियन एविडेंस एक्ट में बताया गया है जितने भी तरह के आपके एविडेंसेस होते हैं जो आपको क्राइम सीन पर मिलते हैं, तो उनके साथ में आपको किस तरह से डील करना होता है, वो एविडेंस कौन-कौन से टाइप के होते हैं जो आपका एज अ एविडेंस उनको कंसीडर किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपकी इंडियन एविडेंस एक्ट में बताई गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने अभी आपको शॉर्ट में बहुत हल्का हल्का सा बता दिया है कि बेसिकली इसमें क्या-क्या होता है, बाकी इसको बहुत डिटेल में हम अपने आने वाले वीडियोस में समझेंगे, ठीक है। सो ये हो गया बेसिकली Criminal Justice System में जो आपके दो तरह के लॉज होते हैं, substantive law and procedural law. Substantive law के अंदर आता है आपका आईपीसी और सेकेंड जो है आपका प्रोसीजरल लॉ। प्रोसीजरल लॉ के अंदर आता है आपका CrPC and Indian evidence act. और ये जो तीनों ही लॉज होते हैं, जो तीनों एक्ट हैं आपके, ये Criminal Justice System के मेजर एक्ट होते हैं। These three are the major act of criminal justice system, ठीक है। सो ये आपकी जो स्लाइड है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली यहाँ पर पूरे वीडियो में एक एक स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ से आपके बहुत सारे क्वेश्चन भी बन सकते हैं आपके NET के एग्जाम में, तो इस वजह से इसको बहुत अच्छे से समझते हुए चलिएगा, ठीक है। सो ये हो गया। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं जो आपका Criminal Justice System होता है तो उसके लिए क्या प्रोसेस होती है। बेसिकली कोई क्राइम हुआ किसी भी तरह का, तो आपको उसको पूरा मतलब, अ, पुलिस डिपार्टमेंट से लेकर के एफआईआर से अगर हम स्टार्टिंग करें तो पनिशमेंट तक का पूरा क्या आपका एक तरह से कह सकते हैं सीक्वेंस हो सकता है, क्या पूरा प्रोसीजर होता है, उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आता है आपका स्टेप वन। स्टेप वन में क्या होता है, registration of first information report, जिसको हम कहते हैं शॉर्ट में एफआईआर। सबसे पहले जो आपकी एफआईआर होती है वो रजिस्टर कराई जाती है आपके पुलिस डिपार्टमेंट में, जो भी आपके नियर पुलिस डिपार्टमेंट होता है। Then the process of criminal justice is initiated with the registration of FIR. The FIR is a written document prepared by the police when they receive information about the commission of a cognizable offence. तो यहाँ पर जब कोई भी आपका कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है, यानी कि किसी भी तरह का आपका कोई भी हीनियस टाइप का क्राइम होता है, तो जब उसके अगेंस्ट या फिर अगर कॉग्निजेबल नहीं भी है, नॉन कॉग्निजेबल भी है, तो उसके अगेंस्ट जो एफआईआर फाइल करवाई जाती है, मतलब कि आप पुलिस के पास गए, पुलिस के पास आपने बताया कि ऐसा ऐसा कुछ हुआ है, ये ऐसा ऐसा क्राइम हुआ है और यहाँ पे, अ, ये मिसिंग है या फिर इनकी बॉडी मिली है या फिर इस तरह से कोई भी चीज़ हो सकती है जो भी क्राइम हुआ है, तो उसके बारे में जब आप कुछ बताते हैं पुलिस डिपार्टमेंट में, पुलिस, अ, जो भी होता है वहाँ पर, तो वो जब आप पूरा नोट डाउन करते हैं, वो पूरी एफआईआर बनाते हैं, तो वो जो आपका डॉक्यूमेंट होता है जिस भी पेपर पे लिखते हैं वो पूरा एक फॉर्मेट रहता है, वो आपका एफआईआर कहलाता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपका क्रिमिनल जस्टिस में जो पहला स्टेप होता है वो तो होता है आपका एफआईआर आपको लिखवानी होती है, ठीक है।
इसके बाद में जो आपका सेकेंड स्टेप होता है तो उसमें क्या है, देन सेकेंड स्टेप में क्या है, the police officer proceeds to the scene of crime and investigate the fact of the case. Police investigation mainly includes, जब आपने एफआईआर करवा दिया तो उसके बाद में जो पुलिस ऑफिसर होता है वो क्राइम सीन पर जाता है, वो पूरा इन्वेस्टिगेशन करता है और इन्वेस्टिगेशन के टाइम पर वो पूरा जो भी क्राइम सीन होता है उसका एग्जामिनेशन करता है, एग्जामिनेशन करता है विटनेस का और जो भी वहाँ पर सस्पेक्ट अवेलेबल होते हैं, अगर जो भी वहाँ पर स्टेटमेंट होते हैं उनकी पूरी रिकॉर्डिंग करता है, पूरा जो सर्च होती है क्राइम सीन की उसको कंडक्ट करता है, जो प्रॉपर्टी होती है वहाँ पर उसको पूरा सीज कर देता है, मतलब पूरा उसको ब्लॉक कर देते हैं। देन वहाँ से फिंगरप्रिंट्स को कलेक्ट करते हैं, फुटप्रिंट को कलेक्ट करते हैं और उसके अलावा कोई भी अगर साइंटिफिक एविडेंस मिल रहा होता है तो उसको भी वो कलेक्ट करते हैं as a evidence. Then consultating records जो होते हैं और जो मेकिंग एंट्रीज होती हैं प्रिस्क्राइब्ड रिकॉर्ड्स में वो भी लेते हैं, जैसे कि कोई केस डायरी है, डेली डायरी होती है, स्टेशन डायरी होती है, लोगों की आदत होती है कुछ रहने की, तो वो आपकी डेली डायरी हो गई। तो इस तरह के जो रिकॉर्ड्स होते हैं तो वो भी वहाँ से वो, अ, पिकअप कर लेते हैं, वहाँ से वो उठा लेते हैं एज अ एविडेंस, ठीक है। Then making arrest and detentions, arrest अगर कुछ उनको लग रहा होता है कोई सस्पेक्ट वगैरह है तो उसको अरेस्ट भी वो करके ले आते हैं, देन उनसे पूछताछ करते हैं, पूरा प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करते हैं एंड इंटरोगेशन होता है एक्यूज्ड के साथ में, ठीक है। तो ये सारे के सारे स्टेप्स थे जो स्टेप टू के अंदर आते हैं, मतलब जब police officer scene of crime पे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए जाते हैं तो ये सारे के सारे आपके, अ, जो पॉइंट्स हैं ये आपका काम वहाँ पर उनका होता है, ठीक है। और ये ऐसा नहीं है कि ये मैंने कहीं से भी ऐसे ही पॉइंट्स ले दिए हैं, ये जो आपकी गवर्नमेंट की तरफ से एक पीडीएफ थी वहीं से मैंने ये सारे के सारे पॉइंट्स लिखे आपके लिए हैं। बेसिकली ये Criminal Justice System की एक पूरी पीडीएफ थी, उसमें काफ़ी सारा कुछ था गवर्नमेंट से रिलेटेड, जो पुलिस डिपार्टमेंट होता है उससे रिलेटेड, तो वहीं से मैंने ये सारी चीज़ें ली हैं, ठीक है। तो ये हो गया। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पर नेक्स्ट है आपका स्टेप थ्री। स्टेप थ्री में आता है after completion of investigation the officer in charge to the police station sends a report to the area magistrate. The report sent by the investigating officer is in front of a charge sheet. If there is sufficient evidence to prosecute the accused, if sufficient evidence is not available, such a report is called final report. तो यहाँ पर जब पूरी इन्वेस्टिगेशन जो भी पुलिस ऑफिसर थे उन्होंने कर ली, उसके बाद में जो ऑफिसर इन चार्ज होता है उस पुलिस स्टेशन का, वो रिपोर्ट को तैयार करके उनके एरिया के जो भी मजिस्ट्रेट होते हैं उनके पास में भेजते हैं और जो रिपोर्ट भेजी जाती है इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के द्वारा वो आपकी चार्ज शीट के फॉर्म में होती है, ठीक है। उसके अलावा अगर उनके पास, अ, जो सफिशिएंट एविडेंस अवेलेबल होते हैं तो वो आपकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन होती है। वो आपकी कुछ अगर बहुत हीनियस टाइप का क्राइम है तो वहाँ पर अगर कुछ आपके एविडेंसेस मिले हैं तो वो आपका फोरेंसिक लैब में एग्जामिनेशन के पर्पज़ से भेजे जाते हैं। और अगर उतने एविडेंस, सफिशिएंट एविडेंस अवेलेबल नहीं है तो उस कंडीशन में जो आपकी चार्ज शीट भेजी जाती है वही आपकी फाइनल रिपोर्ट हो जाती है, ठीक है। अब स्टेप थ्री तो हो गया, अब इसके बाद में नेक्स्ट आता है आपका स्टेप फोर।
स्टेप फोर में क्या है, on receiving the chargesheet the court takes cognizance and initiates the trial of the case. जब चार्जशीट कोर्ट में मिल गई तो कोर्ट में रिसीव होने के बाद में जो कोर्ट होता है वो अपना, अ, ट्रायल जो है, टा-, ट्रायल स्टार्ट करता है उस जो भी पर्टिकुलर जो भी चार्जशीट उनको मिली थी उसके बेसिस पर। इसके बाद में स्टेप फाइव होता है। स्टेप फाइव में क्या होता है, चार्जेस फ्रेम करे जाते हैं। The procedure requires the prosecution to prove the charges against the accused beyond a shadow of doubt. The accused is given a full opportunity to defend himself. जब आपका कोर्ट ने चार्जशीट रिसीव कर ली और ट्रायल स्टार्ट हो गया, अब उसके बाद में देखे जाते हैं कि किस तरह का क्राइम है, उस पर कौन-कौन से चार्जेस फाइल होते हैं, मतलब कौन-कौन से लॉ एप्लीकेबल होते हैं, और वहाँ पर दोनों साइड की बातों को सुना जाता है। जो आपके डिफेंस में है वो क्या कह रहे हैं और जो उनके साथ में क्राइम हुआ है तो वो क्या कह रहे हैं। तो यहाँ पर जो भी सस्पेक्ट होता है या फिर जो भी क्रिमिनल होता है तो उसको भी पूरी अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि वो अपने आप को, अ, अपने आप को सही साबित कर दे कि उसने कोई भी क्राइम नहीं किया है, तो वो ऐसा कुछ प्रूफ कर पाए, तो वो उसको भी पूरी अपॉर्चुनिटी होती है। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ ध्यान में रखी जाती है, पूरा जो भी काम हो रहा होता है वो आपका, अ, एक तरह से पूरा इन्वेस्टिगेशन के अंदर होता है, मतलब पूरा आपकी प्रोसेसिंग सही तरह से होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका स्टेप फाइव। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं, यहाँ पे आपका लास्ट स्टेप आ जाता है step number six. If the trial ends in conviction the court may award any of the following punishment. So जब आपका ट्रायल पूरा कंप्लीट हो जाता है और टाइम आ जाता है पनिशमेंट देने का, तो उस कंडीशन में कोर्ट के पास में इनमें से कोई भी वो आपकी, अ, पनिशमेंट दे सकते हैं। यहाँ पर कुछ फ़ाइन लगा सकते हैं या फिर फोरफीचर कर सकते हैं प्रॉपर्टी का, मतलब जबकि प्रॉपर्टी होती है उसको जब्त कर सकते हैं, उसको लॉक कर सकते हैं, मतलब सील कर सकते हैं जो आपकी जो भी प्रॉपर्टी है। देन आपको सिंपल इम्प्रिजनमेंट मिल सकता है या फिर कुछ रिगरस इम्प्रिजनमेंट मिल सकता है, इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ मिल सकता है या फिर डेथ सेंटेंस भी मिल सकता है। तो इनमें से किसी भी तरह की कोई भी पनिशमेंट आपको मिल सकती है और वो डिपेंड करता है कि किस तरह का आपका केस था, किस तरह का आपका क्राइम था, क्राइम करते टाइम पर आपका मोटिव क्या था। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए उसके बाद में आपका डिसाइड किया जाता है कि क्या पनिशमेंट यहाँ पर देनी चाहिए, ठीक है। और क्या पनिशमेंट मिलेगी वो भी आपकी लॉज में लिखी हुई है, जो आपके एक्ट हैं I P C, C R P C, I E A, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपका डिसाइड होता है I P C के अंडर में कि कौन सी यहाँ पर आपको पनिशमेंट मिलेगी, ठीक है। तो ये हो गया, इस तरह से पूरा प्रोसेस चलता है आपका क्रिमिनल जस्टिस का, और इसी तरह से पूरा Criminal Justice System एक दूसरे से लिंक रहता है और ये सारी चीज़ें आपकी रन होती रहती हैं, ठीक है। सो आई होप यहाँ तक आपको Criminal Justice System अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड इसके बाद में यहाँ पर कुछ और बेसिक से पॉइंट्स हैं, बेसिकली जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो। तो यहाँ पर क्या है, in cognizable offence the police have direct responsibility to undertake investigation and the power to arrest a person without warrant. जो आपके कॉग्निजेबल ऑफेंस होते हैं, मतलब कि जो बहुत सीरियस तरह के, जो हीनियस टाइप के क्राइम होते हैं, तो उस केस में पुलिस को पूरी अथॉरिटी होती है, उसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो आपकी जो कोर्ट है उसके परमिशन के बिना, उसके वारंट के बिना पूरी इन्वेस्टिगेशन कर सकें और किसी भी इंडिविजुअल पे अगर उनको सस्पेक्शन लग रहा है तो वो उसको अरेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो होता है कॉग्निजेबल ऑफेंस में क्या होता है, बहुत हीनियस टाइप के क्राइम होते हैं, तो वहाँ पर एविडेंस के इधर उधर होने का बहुत चांसेस होते हैं, जो एविडेंस होते हैं उनमें कंटामिनेशन होने की बहुत पॉसिबिलिटी हो जाती है। तो इसी वजह से ऑन the spot आपको इन्वेस्टिगेशन की रिक्वायरमेंट होती है। और यहाँ पर अगर हम कोर्ट के भरोसे बैठे हैं कि कोर्ट हमको पूरा वारंट वगैरह तैयार करके दे तब हम पूरा इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करेंगे, तो उसमें बहुत देर हो जाती है। तो इसी वजह से यहाँ पर पुलिस को अथॉरिटी दी गई है कि इस तरह का कोई क्राइम है तो उस कंडीशन में आप directly with, uh, without the consent of court आप जो है इन्वेस्टिगेशन वहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, so non cognizable offences can not be investigated by the police on their own unless directed by the courts having jurisdiction to do so. So non cognizable offence जो होते हैं वो उतने सीरियस नहीं होते हैं, तो इस कंडीशन में इस तरह के ऑफेंसेस में पुलिस डिपार्टमेंट को, जो पुलिस ऑफिशियल्स होते हैं उनको ये अथॉरिटी नहीं होती है कि वो कोर्ट के परमिशन, परमिशन के बिना ही पूरी इन्वेस्टिगेशन कर सकें। यहाँ पर जब तक पुलिस ऑफिशियल को आपका जो कोर्ट है उसकी परमिशन नहीं मिलेगी तब तक वो पूरी इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में पुलिस को जब पुलिस को रिक्वायरमेंट होती है कोर्ट के कंसेंट की, बट कॉग्निजेबल ऑफेंस में ऐसी कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। उसके अलावा अब ये तो हो गया कि आपके कॉग्निजेबल ऑफेंस है, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, बट यहाँ पर आप आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि कौन से इसमें से कॉग्निजेबल ऑफेंस है, कौन से इसमें से नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, तो उसके लिए भी यहाँ पर बताया गया है। तो इसमें क्या है, जो आपका सीआरपीसी का फर्स्ट शेड्यूल है तो उसमें बोला गया है all offences in the IPC and mentions whether they are cognizable 255 of the offences और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस 122 ऑफ द ऑफेंसेस। तो यहाँ पर जो कॉग्निजेबल ऑफेंसेस हैं वो 255 हैं और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस हैं वो 122 हैं। वो आपके सीआरपीसी का जो फर्स्ट शेड्यूल है वहाँ पे सारे के सारे ऑफेंसेस की पूरी एक लिस्ट बनी हुई है कि यहाँ पर ये ये वाले ऑफेंसेस आपके कॉग्निजेबल ऑफेंस हैं और ये सारे आपके नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस हैं। और उसी के बेसिस पर आपका जो आईपीसी है तो वहाँ पर उनकी पनिशमेंट भी बताई हुई है। तो इस तरह से आप पूरा का पूरा जो भी क्राइम होता है उसको हैंडल करते हैं। पहले सीआरपीसी में देखेंगे कौन सा आपका, अ, कॉग्निजेबल है, कौन सा नॉन कॉग्निजेबल है, फिर जो आपका क्राइम है तो उसके लिए आपको किस तरह का प्रोसीजर फॉलो करना है। उसके बाद में जब आपने प्रोसीजर फॉलो कर लिया, जब पनिशमेंट का टाइम आया तो आपने आईपीसी में चेक किया कि इसके अगेंस्ट कौन सी पनिशमेंट बनती है, तो वो पनिशमेंट फिर दी जाती है। तो इस तरह से पूरा का पूरा Criminal Justice System पूरा स-, अ, चलता रहता है, ठीक है।
सो, यहाँ तक जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके Criminal Justice System से रिलेटेड सारे के सारे यहाँ पर मैंने बता दिए हैं। यहाँ पर मैंने अभी आईपीसी, सीआरपीसी और जो आपका इंडियन एविडेंस एक्ट है उनको डिस्कस नहीं किया है डिटेल में, उनके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, पूरा उनको डिफ्रेंशिएट करते हुए, ताकि आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएँ। ठीक है, सो यहाँ पर ये वाला वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप यहाँ तक आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, बट फिर भी अगर आपको छोटा सा भी डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। एंड आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे Facebook page, Telegram channel and LinkedIn page पर, क्योंकि वहाँ पर आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। इनकी पीडीएफ भी आपको वहीं पर अवेलेबल होंगी, कोई नई Vacancy आएगी उसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको वहीं पर मिलेगी। तो अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो ज़रूर से कर लेंगे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देंगे ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुंचे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.